आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, आज का जो क्वेश्चन है यहाँ पे पूछा है कि Zeigler-Natta catalyst is, कि Zeirler-Natta catalyst हमारा बेसिकली कौन सा होता है, हमें ये पूछा है। तो पहले हम ये देख लेते हैं कि ये हमारे किसके काम आते हैं, मतलब किसकी सिंथेसिस में। तो Zeirler-Natta catalyst हमारे जो यूज़ होते हैं, किस में यूज़ होते हैं ये सिंथेसिस ऑफ द पॉलीमर। यहाँ पे हम बोल सकते हैं क्या, synthesis of polymer of the polymer belonging to one alkene, यानी कि जैसे हमारा क्या होता है वन एल्कीन, उनके POLYMERS बनाने के लिए हमारे ये यूज़ होते हैं। बेसिकली हमारे क्या होते हैं अल्फ़ा, ये हमारे क्या होते हैं अल्फ़ा ओलेफिन्स, इनको हम क्या बोल सकते हैं अल्फ़ा ओलेफिन्स, जो हमारे क्या होते हैं हाइड्रोकार्बन ही होते हैं, जिसमें एक कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड होता है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कैटलिस्ट की बात करें तो मेनली जो इसमें हमारे कैटलिस्ट यूज़ होते हैं वो हमारे क्या होते हैं ट्रांजिशन मेटल्स, लाइक हमारा क्या होता है टाइटेनियम, यहाँ पे जिरकोनियम एंड वेनेडियम, क्रोमियम, ठीक है। एंड जो एंड क्या होते हैं हमारे ऑर्गेनिक डेरिवेटिव, और हमारे क्या होते हैं ऑर्गेनिक डेरिवेटिव किसके, नॉन ट्रांजिशन मेटल के, organic derivative of, of non transition metals, like हमारा अल्काइल एल्यूमिनियम कंपाउंड, जैसे कि हमारा क्या होता है अल्काइल एल्यूमिनियम कंपाउंड। तो अगर हम बात करें यहाँ पे किसकी कि हमारे कैटलिस्ट इनके कौन से होंगे जो हमें ऑप्शंस गिवन है, तो हमारा इसका हमने बताया transition metal like T I C L four and हमारा ट्राई अल्काइल एल्यूमिनियम होता है, ट्राई अल्काइल हमारा एल्यूमिनियम, ये इसके क्या होते हैं बेसिकली यहाँ पे कैटलिस्ट होते हैं जो हमारे इसमें यूज़ होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम ऑप्शन देखें तो फर्स्ट is T I C L four, तो ये रॉन्ग है। सेकंड हमारा मैच कर रहा है क्योंकि ये हमारे किससे बने होते हैं मिक्सचर ऑफ, ये हमारा ट्रांजिशन मेटल्स के हलाइड्स और organic derivative of non transition metals like alkyl aluminium compounds, तो ऑप्शन थर्ड भी रॉन्ग है। फोर्थ में यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है बोरोन का दिया हुआ है, तो ये भी इसीलिए हमारा रॉन्ग है, तो हमारा ऑप्शन टू यहाँ करेक्ट हो जाएगा। Okay guys, thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।